जी तो अब हम इसके अंदर डिजाइनिंग शिरू करते हैं ये तुमाम डिजाइनिंग जो है वो इस तरह यानि के बगार किसी पैटरन के हमने बनानी होती है क्योंकि पांचा गंदा हो जाता है अगर इस पे हम लाइने लगाएं तो तो ये दिहान से देखें ताकि आपको सम जांटी उमीद है आप सब खेरियत से होंगे आज मैं आपको फॉम वले पांचे समझाने जा रही हूं ये मैंने इस पे लठा पटी लगा के रखी है जो नीचे वाली साइट पर मैंने लगाई है और इस जगह पे जिदर हम लठा पटी जो जिली लगाते हैं वहां पे आमन से देखें वीडियो को स्किप मत करें ताके आपको डिजाइन मुकमल समझा आ जाए और फेस्बुक पर जाइन करने केविए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मुझूद है प्लीज विजिट करें पेज को फालो करें शेर करें तो चलते हैं अपने डिजाइन की अदाके हमारा ये लाइन सीधी आज़े और इसके अंदर फॉम भी सही तरीके से एड़ेस्ट हो जाए तो एक्स्ट्रा फॉम को हम काट लेते हैं और इसके बाद हम सीधी साइड से अपने डिजाइनिंग बाकी करेंगे तो ये अब हम एक पैर की सलाई इस साइड से भी और द दूसी साइड पे भी बिल्कुल उसी तरीके से हमने एक पैर की सलाई लगानी है जी तो अब हम इसके अंदर डिजाइनिंग शिरू करते हैं ये तुमाम डिजाइनिंग जो है वो इस तरह जानी के बगार किसी पैटरन के हमने बनानी होती है क्योंकि पांचा गंदा हो जात है ताकि आपको समझ आए ये दर्मियान में हमारी कंप्लीट होगी डिजाइनिंग अब इसकी साइडों पे हमने डिजाइन बनाना है तो उसके लिगे दियान से देखें ये पैटरन जो इसके एक साइड पे हमने बनाया है बिल्कुल यही बहला हमने दूसरी साइड पे भी बनाना है एक्स्टा दागा काट लेते हैं ये हमारी अंदर की डिजाइनिंग कंप्लीट हुई अब हमने इसकी साइडों पे जिग जैग बनाना है जी वीवर्स तो देखें ये हाथ वाली मशीन से मारा जिग जैग कितना माशाला प्यारा बन रहा है अब दूसरी साइड पे भी हमने इसी तरह बनाना है जी वीवर्स तो ये रहा हमारा डिजाइन मुझे बहुत अच्छा लगड़ा है आपने कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना है कि आपको कैसा लगा तो वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें चैनल को कर दें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक अल्हाफिज